इंडिया में finally OnePlus Nord CE four Lite 5G smartphone के लिए एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट है, वो रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। सो इस अपडेट के अंदर गाइज आपको कौन कौन से नए फीचर्स है और चेंजेस हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, उसके बारे में तो बात करने ही वाले हैं। प्लस आपको इंडिया में OxygenOS 15 का अपडेट है वो कब तक मिलेगा, आगे हम लोग बात करने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जैसे ही इंडिया में ये अपडेट है वो रिलीज होगा तो वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। सो अपडेट का वर्जन नंबर है वो आपको मिलता है 14.0.1.910। बाकी इस अपडेट के अंदर आपको इकलौता एक सबसे बड़ा चेंज लोग है ना वो यहाँ पर मिलता है अक्टूबर 2024 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल का अपडेट। भले यहाँ पर नवंबर का मंथ है वो स्टार्ट हो चुका है, लेकिन वन प्लस ने अक्टूबर का अपडेट है ना वो यहाँ पर इस अपडेट के साथ में आपको यहाँ पर प्रोवाइड किया है। साथ ही में यहाँ पर सम माइनर बग्स है उनको यहाँ पर फिक्स किया गया है इस अपडेट के अंदर। ज्यादा कोई बड़े फीचर्स है ना वो यहाँ पर ऐड नहीं किए गए हैं। रही बात मेन OxygenOS 15 update की, ये वाला अपडेट अब आपको इंडिया में कब तक मिलेगा तो इसके ऊपर ऑफिशियल अनाउंसमेंट है वो भी यहाँ पर वन प्लस की तरफ से हो चुकी है। एक शेड्यूल है ना वो यहाँ पर आ चुका है और ये वाला गाइस जो शेड्यूल है ना वो काफी पहले मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया था वन प्लस के टेलीग्राम चैनल के अंदर। तो इंस्टेंट न्यूज मैं आपके साथ में यहीं पे शेयर करता हूँ, इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। सो बात करें OnePlus Nord CE 4 Lite 5G smartphone का नेम है वो गाइज आपको मिलता है दिसंबर मंथ के अंदर। यहाँ पर फ्रॉम दिसंबर है वो मेंशन किया गया है और आप लोग देख सकते हो नोर्ड CE 4 और Nord CE 4 Lite 5G के लिए अपडेट है ना वो आपको दिसंबर मंथ के अंदर मिल जाएगा। सो हमें ओनली एक मंथ का वेट करना है, अंडर थर्टी डेज कभी भी अपडेट है ना वो यहाँ पर आ जाएगा इस स्मार्टफोन के लिए। लेकिन उससे पहले प्रॉपर फॉर्म है ना वो यहाँ पर रिलीज किए जाएंगे और आप लोग अगर उन फॉर्म को फिल करोगे तभी आपके स्मार्टफोन के लिए ये वाला जो मैसिव अपडेट है वो रोल आउट किया जाएगा, क्योंकि पहले बीटा अपडेट आएगा और बीटा अपडेट के अंदर काफी लिमिटेड यूजर हैं उन्हीं को यहाँ पर एक्सेस मिलता है सभी नए फीचर्स हैं उनको यहाँ पर यूज करने का। तो ये वाला फॉर्म जब भी आएगा उसकी लिंक मैं आपके साथ में यहाँ पे शेयर कर दूंगा, तो इसको यहाँ पर ज्वाइन कर लेना। रही बात गाइस आपको कौन-कौन से नए फीचर्स मिलेंगे, सो अपडेट के अंदर एक आपको नया कंट्रोल सेंटर है वो मिलेगा जिसकी डिजाइन है ना वो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर होने वाली है। कंप्लीट एक नई डिजाइन के साथ में कंट्रोल सेंटर है वो वन प्लस की तरफ से ऐड किया जाएगा। नई आपको होम स्क्रीन का सेटअप देखने को मिलेगा। अपडेट का पेज है वो भी नया यहाँ पर ऐड किया जाएगा और भाई लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के काफी सारे नए फीचर है ना वो यहाँ पर ऐड किए जाएंगे। सो इन सभी टॉपिक्स के ऊपर ऑलरेडी हमारे चैनल पे वीडियो है ना वो यहाँ पर अपलोड हो चुकी है कि कैसे तो हमें एनिमेशन मिलेगी और कौन-कौन से नए फीचर्स है ना वो यहाँ पर ऐड किए जाएंगे। सो ये एनिमेशन आप लोग देख सकते हो, लॉक स्क्रीन से होम स्क्रीन और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की तीनों एनिमेशन है वो कंबाइंड है और काफी स्मूथ एनिमेशन है वो ऐड की गई है। चार्जिंग की एनिमेशन है वो भी हमें इस अपडेट के अंदर चेंज देखने को मिलेगी और आइकन्स है उनकी डिजाइन भी चेंज होने वाली है। और ये डायनेमिक आइलैंड टाइप फीचर जिसको कि हम लोग लाइव अलर्ट्स कहते हैं, तो ये वाले सभी फीचर्स है ना वो भी यहाँ पर ऐड किए जाएंगे। फीचर्स के बारे में आपको जानना है तो आप लोग हमारी वन प्लस ट्वेल्व आर की ये वाली वीडियो है वो देख सकते हो, इसके अंदर सभी फीचर्स हैं वो मैंने आपको यहाँ पर बताए हैं। बाकी आपके कोई डाउट है, सजेशन है, नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।